और चलिए अब खबरों में आगे बढ़ेंगे। Mainpuri की करहल विधानसभा सीट पर भाजपा प्रत्याशी और केंद्रीय कानून राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल के काफिले पर उपद्रवियों ने हमला कर दिया। बघेल जनसंपर्क अभियान के लिए समर्थकों के साथ अतिकुल्लापुर में जा रहे थे। गांव के बाहर पहले से ही मौजूद कुछ लोगों ने उनके काफिले पर पथराव कर दिया। पथराव में एक कार भी क्षतिग्रस्त हुई है। जानकारी मिलने के बाद थाना पुलिस मौके पर पहुंची, लेकिन तब तक पथराव करने वाले वहां से भाग निकले। हालांकि अच्छी बात यह रही कि बघेल या उनके किसी भी समर्थक को इस दौरान चोट नहीं आई। आपको बता दें कि प्रचार के दौरान इससे पहले सपा के समर्थक उनके साथ अभद्रता कर चुके हैं। बीते शनिवार को नगला कुरियन गांव के पास सपा समर्थकों ने गाड़ी पर आकर उनकी गाड़ी को गाड़ी के पास में पहुंचे और एसपी सिंह बघेल की गाड़ी को रोकने का प्रयास किया।
माननीय मंत्री जी जो करहल विधानसभा से प्रत्याशी भी हैं, कबरई से अतिकुल्लापुर की तरफ अपने काफिले के साथ आ रहे थे। तभी रास्ते में अतिकुल्लापुर के नज़दीक कुछ लोगों ने काफिले पर जो है डंडे और पत्थर से हमलावर हुए और मौके पर सूचना मिलने पर सी ओ करहल और इंस्पेक्टर करहल मौके पर गए। मौके पर शांति व्यवस्था बनी हुई है। बीस से पच्चीस लोगों के विरुद्ध उन्होंने जो है ज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा पंजीकृत कराया।
और चलिए अब आपको हमले की पूरी कहानी सुनाते हैं मंत्री एसपी सिंह बघेल की जुबानी।
कबरई कबरई होते हुए करहल आ रहा था बाया अतीकुल्लापुर। तो कबरई और अतीकुल्लापुर के बीच में लगभग साढ़े सात चालीस या पैंतालीस हुए होंगे। अंधेरे में खेतों में से लोग निकल के आए, अखिलेश भैया जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे और उसमें से एक आदमी ने ये कहा आ, कि मैं उमाकांत यादव नगला बदाऊं, तुम हमारे नेता के सामने चुनाव लड़ते हो जिन्होंने तुम्हें सांसद बनाया। और उसने और, और उसने बीस तीस लोगों ने लाठी डंडे से हमला कर दिया। मेरी गाड़ी क्षतिग्रस्त हुई है, मुझे चोट आई है। और उसमें से एक ने उसी ने ये कहा कि बीटू जान से मार।
वहीं इस हमले को लेकर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने एक ट्वीट कर अखिलेश यादव पर निशाना साधा है। करहल विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी केंद्रीय मंत्री एसपी सिंह बघेल जी के काफिले पर हमला यह दर्शाता है कि वहां से सपा के प्रत्याशी अखिलेश यादव हार के कगार पर खड़े हैं। चुनाव में जीत जनता के आशीर्वाद के बल पर मिलती है, गुंडों के आतंक के बल पर नहीं। तो वहीं डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने भी सपा पर बड़ा हमला बोला है। स्वतंत्र देव सिंह ने यह ट्वीट किया है और साथ ही अखिलेश यादव पर बड़ा हमला बोला।
भारतीय जनता पार्टी Mainpuri जनपद में दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में करहल विधानसभा सहित सभी चारों सीटों पर ऐतिहासिक विजय की ओर बढ़ रही है। इससे बौखला करके समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने अपने पालतू गुंडों और अपराधियों और दंगाइयों के द्वारा भाजपा की राज्यसभा सांसद बहन गीता साक्य जी के ऊपर हमला करवाया। जब करहल विधानसभा क्षेत्र में आयोजित एक सभा के बाद मैं वहां से दूसरी सभा के लिए आया, अभी शाम को जब लखनऊ पहुंचता हूं तो मुझे सूचना मिलती है कि प्रोफेसर एस पी सिंह बघेल जी के, जो भारत सरकार के मंत्री भी हैं, प्रत्याशी के साथ साथ उनके ऊपर सपा के सैकड़ों गुंडों ने हमला कर दिया, उनकी हत्या करने का प्रयास किया। श्री अखिलेश यादव जी बताइए, क्या यही नई सपा है?
और चलिए अब बढ़ेंगे आगे। रविदास जयंती पर वाराणसी में नेताओं के जुटान की अब बात करते हैं। पंजाब के सी एम चरणजीत सिंह चन्नी पहुंचे हैं रविदास मंदिर। मंदिर पहुंचकर सी एम चन्नी ने संत रविदास के दर्शन किए। पंजाब के मुख्यमंत्री हैं कांग्रेस के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी। उन्होंने रविदास जयंती पर वाराणसी में संत रविदास के दर्शन किए हैं। राहुल, प्रियंका, सी एम योगी भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। साथ ही अखिलेश यादव और जयंत चौधरी भी मंदिर में पहुंच सकते हैं। ये तस्वीरें अब से कुछ देर पहले की दिखा रहे हैं। पंजाब के सी एम चन्नी ने मंदिर में पहुंचकर पूजा अर्चना की, माथा टेका। आज प्रियंका गांधी और राहुल गांधी भी पहुंच सकते हैं मंदिर में दर्शन के लिए। बता दें कि आज संत रविदास की जयंती है और इस दौरान कई पार्टियों के दिग्गज वाराणसी में पहुंचेंगे इस मंदिर में माथा टेकने के लिए। आपको बता दें कि संत रविदास की जन्मस्थली वाराणसी है और इस दिन रविदास जयंती पर जहां दूर दराज से लोग यहां माथा टेकने आते हैं। और हमारे संवाददाता वाराणसी से नीतीश पांडे भी जुड़ चुके हैं, ज्यादा जानकारी देंगे। नीतीश, कई सियासतदान आज पहुंचेंगे इस मंदिर में माथा टेकने। शुरुआत सी एम चन्नी से हो चुकी है, पंजाब के सी एम से। आगे क्या कुछ कार्यक्रम है? और
अनु, अगर कार्यक्रम की बात कर ले तो पूरे रविदास मंदिर परिसर का आपको दृश्य दिखा रहे हैं। आप देखें चारों तरफ आपको श्रद्धालुओं की भीड़ दिखाई देगी। आज ये मौका खास होता है संत के दर्शन का और पूरे देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया से भक्त यहाँ पर आए हुए हैं। कहा जाता है कि संत के दर्शन करने के लिए साल में एक दिन, जिस दिन उनका जन्मदिवस होता है, उस दिन यहाँ पर जो भीड़ होती है वो ज़बरदस्त तरीके से लगती है। और इसके साथ ही दलित समुदाय के वोटों का केंद्र कहा जाता है ये मंदिर। और Uttar pradesh में विधानसभा चुनाव है, इसके साथ ही अगर बात करें तो चरणजीत सिंह चन्नी यहाँ पर पहुंचे, उन्होंने दर्शन किया। और पूरा ये जो सिर गोवर्धन क्षेत्र है, अगर बात करें तो तीन दिनों के लिए पूरी तरह से मिनी पंजाब में तब्दील हो जाता है। और आज यहाँ से पूरे पूर्वांचल, पूरे Uttar pradesh और पूरे पंजाब को साधने के लिए यहाँ पर जो राजनेता हैं, जो राजनीतिज्ञ हैं, यहाँ पर उनका जमघट लगा हुआ है। और इसके साथ ही आपको बता दें कि जो यहाँ नहीं पहुँचे हैं वो यहाँ पहुंचकर अपनी हाजिरी लगाते हुए देखे जाएंगे। ये कोई पहला मौका नहीं होगा जब यहाँ पर राजनीतिज्ञों का जमावड़ा होगा। जब जब चुनाव आते हैं या फिर जब जब दलित राजनीति की बात होती है, दलित वोटों को साधने का मौका होता है, तो हर नेता यहाँ आकर संत के चरणों में हाजिरी लगाना नहीं भूलता। सिर्फ संत के चरणों में हाजिरी लगाने के साथ ही एक बड़ा संदेश कि दलित समुदाय के हम हैं, हमने दलित समुदाय को समझा है, ये संदेश जाता है। तो नेता यहाँ पर आते हैं और अपने हित को भी साधने का प्रयास करते हैं, लेकिन इसके साथ ही उनके मन में दर्शन के भी भाव होते हैं।
ठीक,
और आज के दिन के दर्शन को लेकर जो भक्त हैं वो क्या सोचते हैं अनु, आज के दिन आप लोग यहाँ पर आते हैं, मन में किस तरह के भाव? हमारे आप हमारे साथ कुछ और भी लोग जुड़ेंगे अनु और आपको दिखाएंगे। आप देखिए चारों तरफ आपको भीड़ ही भीड़ दिखाई देगी, हर ओर ये भीड़, और इस भीड़ में लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, चाहे वो पंजाब हो, हरियाणा हो या फिर विदेश से भी भक्त यहाँ पर आए हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और नीतीश, आस्था है, भाव है, सम्मान है और यही मन में लेकर नीतीश लोग पहुंचे हुए हैं। आपसे आगे भी इन तस्वीरों को देखते रहेंगे। फिलहाल के लिए शुक्रिया जानकारी के लिए। और चलिए अब खबरों में आगे बढ़ेंगे। आज सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ताबड़तोड़ चुनावी दौरे करने जा रहे हैं। कानपुर देहात, औरैया, कन्नौज और फर्रुखाबाद का आज अखिलेश यादव का दौरा है। सुबह ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर औरैया, दोपहर तकरीबन साढ़े बारह बजे कानपुर देहात में जनसभा का उनका कार्यक्रम है। दोपहर तकरीबन डेढ़ बजे औरैया और तकरीबन ढाई बजे कन्नौज में वे जनसंपर्क करेंगे। शाम चार बजे फर्रुखाबाद में प्रचार करेंगे अखिलेश यादव। तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी आज कानपुर के दौरे पर रहेंगी। आज प्रियंका कानपुर की किदवई नगर, सीसामऊ, आर्यनगर और गोविंद नगर विधानसभा में रोड शो कर प्रत्याशियों के पक्ष में वोटों की अपील करेंगी। प्रियंका गांधी दोपहर तकरीबन दो बजे कानपुर पहुंचेंगी और रोड शो की शुरुआत यहां से करेंगी। तो आज अखिलेश यादव से लेकर प्रियंका गांधी कानपुर के दौरे पर रहेंगे। अलग अलग विधानसभाओं में अपने प्रत्याशियों के लिए वोटों की अपील की जाएगी। कहीं जनसंपर्क कार्यक्रम होगा तो कहीं पर रोड शो। और कानपुर से ज्यादा जानकारी देंगे हमारे संवाददाता रतीश त्रिवेदी। सीधा रुख करेंगे रतीश का। रतीश, कानपुर में भी आज कई दिग्गज पहुंच रहे हैं, जहां अखिलेश यादव रहेंगे, प्रियंका गांधी का भी यहां दौरा है। किस तरह से इनके कार्यक्रम है, कितने बजे कौन कहां पर मौजूद रहेगा?
हाँ बिल्कुल, देखिए आज सियासी दिग्गज कानपुर की तरफ रुख कर रहे हैं। बीस फरवरी को कानपुर के आसपास मतदान होना है और कानपुर में मतदान होना है। इसको लेकर के आज प्रियंका गांधी कांग्रेस की महासचिव रोड शो करेंगी और उसके साथ ही आज उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य का भी बिठूर विधानसभा में कार्यक्रम है। इसके साथ ही रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी आज आ रहे हैं और कैंट विधानसभा जो कानपुर की है उनके प्रत्याशी के पक्ष में एक जनसभा को संबोधित करेंगे। तो सियासी सूरमा आज कानपुर में होंगे और क्या राजनीति होगी और कैसे कानपुर की जनता इसे देख रही है, हमारे साथ बहुत सारे लोग हैं, उनसे बात कर लेते हैं। बाबूजी ये बताइए, आज प्रियंका गांधी रोड शो करने आ रही हैं, कांग्रेस में हमने देखी कि पिछले दिनों काफी बगावत हुई, क्या देखते हैं, कितना कांग्रेस के लिए देखते हैं कि यहाँ पर माइलेज मिलने जा रहा है?
कांग्रेस ये सर्वाइवल की यहाँ लड़ाई लड़ रही है और अपनी जो दो या तीन सीटें बचा ले तो बहुत बड़ी बात होगी।
आप बताइए, कांग्रेस की आज महासचिव प्रियंका गांधी रोड शो करेंगी, माहौल बनाने की कोशिश होगी, बनेगा माहौल?
बिल्कुल बनेगा। कांग्रेस के आने से, प्रियंका गांधी के आने से कार्यकर्ता एकजुट होंगे तथा कानपुर की दो सीटें जिनमें फाइट में उनमें काफी फर्क पड़ेगा।
बाबू जी आप बताइए, कांग्रेस की रोड शो हो रहा है,
देखिए, माहौल तो नहीं बनेगा, बस एक कैंडिडेट अजय कपूर है जो अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में लड़ रहे हैं, बस वो उनका माहौल जो बना है उसमें कोई ये नहीं कि इंक्रीज हो जाएगा या वो हो जाएगा, उससे माहौल से कोई अंतर नहीं होगा।
आप बताइए भाई साहब, क्या माहौल दिख रहा है कांग्रेस के लिए या अन्य सियासी संभावना?
सीटें ही निकली निकल पाएंगी कांग्रेस की।
कौन सी?
जी, इससे ज़्यादा सीटें नहीं निकलेंगी।
कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी आज कानपुर में रोड शो करेंगी। किदवई नगर, गोविंद नगर, सीसामऊ, आर नगर, छावनी, ये तमाम पांच विधानसभा सीटों पर उनका रोड शो होगा।
जी बिल्कुल
करीब छह घंटे कांग्रेस महासचिव कानपुर में रहेंगी। इसके अलावा उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य भी दो बजे के आसपास कानपुर पहुंचेंगे और जनसभा को संबोधित करेंगे।
जी, और देखना होगा कि इस रोड शो से कितना प्रभाव बनेगा कांग्रेस के लिए, उनके प्रत्याशियों के लिए। रतीश, शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए। और अब बात पीएम मोदी की। पीएम मोदी चौथे चरण के प्रचार की कमान संभालेंगे। आज सीतापुर में प्रधानमंत्री मोदी की बड़ी जनसभा होने जा रही है। दोपहर तकरीबन ढाई बजे मिलिट्री ग्राउंड में उनकी जनसभा होगी। सीतापुर में चौथे चरण में तेईस जनवरी को मतदान होना है और इसके लिए आज पीएम मोदी एक बड़ी जनसभा करने जा रहे हैं। आज सीतापुर में ये चुनाव प्रचार पीएम मोदी का, जहां सीतापुर में चौथे चरण में तेईस जनवरी को मतदान होंगे, लेकिन आज इसके लिए प्रचार करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। और चलिए अब बात कर लेते हैं सीतापुर में राम राज्य संकल्प की भी। पीएम मोदी सीतापुर में आज जनसभा करने जा रहे हैं। क्या खासियत रहेगी, किस तरह का कार्यक्रम है, ये जान लीजिए। दोपहर ढाई बजे वे मिलिट्री ग्राउंड में रैली करेंगे। सभा स्थल के पास तीन हेलीपैड बनाए गए हैं। सीतापुर में चौथे चरण में चुनाव होगा, जहां तेईस फरवरी को मतदान है और सीतापुर में नौ विधानसभा सीटें हैं और इन सभी सीटों पर प्रभाव बनाने की कोशिश होगी। दो हज़ार सत्रह में भाजपा ने सातों सीटें जीती थी और सपा और बसपा ने एक एक सीट ही महज अपने खाते में डाली थी, तो सात सीटें बीजेपी के पास गई थी। ज्यादा जानकारी लेंगे पंकज सिंह और संवाददाता सीतापुर से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पंकज, बताएं कि जहां पहले तो अच्छा दबदबा सीतापुर में सभी विधानसभाओं पर दिख रहा था, मेजॉरिटी रही थी बीजेपी की, लेकिन इस बार पीएम के यहां आने से कितना फर्क पड़ेगा?
देखिए अनु, आपको बता दें कि सीतापुर में भाजपा के जितने भी कैंडिडेट हैं पीएम की सभा को लेकर ही आस लगाए बैठे हैं। उनका मानना है कि पीएम की सभा होने के बाद भाजपा के पक्ष में बम बम हो जाएगा। और सीतापुर का उसी वही मिलिट्री ग्रास फार्म है जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो हज़ार उन्नीस में सत्ताईस अप्रैल को आए थे और उस समय चारों लोकसभा सीट भाजपा की जीती थी।
ठीक
इसके पहले जब प्रधानमंत्री दो हज़ार चौदह में आए थे सिधौली में, तब भी चारों लोकसभा की सीटें भाजपा जीती थी।
चूंकि विधानसभा के चुनाव में पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीतापुर आ रहे हैं और बहुत सारे लोगों को इससे आस है कि पीएम की सभा के बाद यहाँ का माहौल बदलेगा और प्रधानमंत्री की सभा को लेकर भारी सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम किए गए हैं।
हम्म बिल्कुल
अनु, आपको ये भी बता दें कि सीतापुर में कई रूट डाइवर्जन भी किए गए हैं।
ठीक है। बाराबंकी से एक हादसे की खबर मिल रही है। हादसे में कार सवार छह लोगों की मौत हुई। बेकाबू कार सड़क किनारे खड़े एक कंटेनर में जा घुसी। गुजरात के अहमदाबाद के रहने वाले ये लोग बताए जा रहे थे। एक परिवार था। अयोध्या के बरवा गांव में शादी समारोह में इस परिवार को ये परिवार आया था और इसी दौरान ये हादसा हुआ है। छह लोगों की दर्दनाक मौत हुई है।